कैविएट एक लैटिन शब्द है जिसका मतलब होता है बी अवेयर। कैविएट एक सूचना है जो एक पार्टी के द्वारा कोर्ट को दी जाती है, जिसमें यह कहा जाता है कि किसी केस में कोर्ट एप्लीकेंट को बिना नोटिस भेजे विपक्षी पार्टी को कोई भी रिलीफ ना दे और ना ही कोई एक्शन ले। यह एक तरह का बचाव होता है जो एक पार्टी के द्वारा लिया जाता है। सिविल प्रोसीजर कोड section 148A के अंतर्गत caveat petition फाइल की जाती है। कैविएट फाइल करने वाले व्यक्ति को कैविएटर कहा जाता है। caveat petition का मतलब होता है कि आप किसी कोर्ट से अनुरोध कर रहे हैं कि अगर किसी व्यक्ति ने कोर्ट में मामला दर्ज किया है जिसमें आपका कोई वैलिड इंटरेस्ट है तो कोर्ट द्वारा उस केस में कोई आदेश पारित नहीं किया जाना चाहिए। उस मामले में कोर्ट कोई भी आदेश पारित करने से पहले आपको सुनेगी, उसके बाद ही कोई फैसला लेगी। caveat petition एक बचाव होती है। इसका फायदा लोग तब उठाते हैं जब उन्हें लगता है कि किसी केस में उनके खिलाफ कोई एक्शन लिया जा सकता है, तो कोर्ट में caveat petition लगाकर कोर्ट को यह सूचना दी जाती है कि कोर्ट उस व्यक्ति को सुने बिना दूसरी पार्टी को कोई भी रिलीफ ना दे। caveat petition की वैधता 90 दिनों की होती है, यानी कि जिस दिन आप caveat petition कोर्ट में फाइल कर देते हैं उसके 90 दिनों तक वो इफेक्ट में रहती है। अगर अपोजिट पार्टी के द्वारा 90 दिनों के अंदर कोर्ट में कोई केस फाइल किया जाता है तो कोर्ट द्वारा एक नोटिस भेजकर आपको सूचित किया जाता है। एक बार 90 दिनों का टाइम पूरा हो जाता है तो दोबारा आपको caveat petition फाइल करना होता है। आपको caveat petition में अपोजिट पार्टी का नाम बताना होता है जिस पर आपको शक होता है कि वह आपके खिलाफ कोई केस कर सकता है। section 148a CPC के तहत कैविएट को दायर करने में क्या अधिकार दिए गए हैं? जब किसी को अंदेशा होता है कि अपोजिट पार्टी कोई केस करने वाली है तो उसी कोर्ट में caveat petition फाइल कर दी जाती है, ताकि अपोजिट पार्टी जब भी कोर्ट में कोई भी एक्टिविटी करेगी तो आपको सूचित कर दिया जाएगा। caveat petition कौन फाइल कर सकता है? ऐसा व्यक्ति जिसे डर है कि विपक्षी पार्टी उसके खिलाफ कोई केस कर सकती है, तो ऐसा व्यक्ति caveat petition लगा सकता है। एक बार जब कैविएट फाइल कर दी जाती है तो यह कोर्ट की ड्यूटी होती है कि वे उस कैविएटर को नोटिस भेजें और उस व्यक्ति को केस के बारे में इन्फॉर्म करें जो उसके खिलाफ फाइल किया गया है। कैविएट में किन बातों का होना जरूरी होता है? caveat petition में निम्न बातों का होना आवश्यक है। फर्स्ट, कोर्ट का नाम होना जरूरी है जहां पर केस को फाइल किया जाता है। सेकंड, अगर केस का कोई नंबर है तो वो भी उस पर मेंशन करना चाहिए। थर्ड, उस व्यक्ति का नाम जिसके बिहाफ पर कैविएट फाइल की जानी है। फोर्थ, उस केस की सारी जानकारी। फिफ्थ, कैविएटर का पूरा पता साफ-साफ लिखा होना चाहिए ताकि उसी पते पर कोर्ट के द्वारा उसे नोटिस भेजा जा सके। CPC section 148A जिसके अंतर्गत caveat petition दायर की जाती है। section 148A caveat दायर करने का अधिकार, जहां किसी न्यायालय में संस्थित या शीघ्र ही संस्थित होने वाले किसी वाद या कार्यवाही में किसी आवेदन का किया जाना प्रत्याशित है या कोई आवेदन किया गया है, वहां कोई व्यक्ति जो ऐसे आवेदन की सुनवाई में न्यायालय के समक्ष उपस्थित होने के अधिकार का दावा करता है उसके बारे में कैविएट दायर कर सकेगा। अर्थात कोर्ट में या तो कोई सूट फाइल किया गया है या किसी कार्यवाही में कोई आवेदन दिया जाना है या दिया गया है, और कोई व्यक्ति है जो उस केस या आवेदन में अपना कोई वैलिड इंटरेस्ट रखता है, अर्थात उस केस में अपने उपस्थित होने के अधिकार का दावा करता है, तो ऐसा व्यक्ति कैविएट दायर कर सकेगा। सेकंड, जहां उपधारा एक के अधीन कोई कैविएट दायर किया गया है, वहां वह व्यक्ति जिसके द्वारा कैविएट दायर किया गया है, जिसे इसमें इसके पश्चात कैविएट कर्ता कहा गया है, उस व्यक्ति पर जिसके द्वारा उपधारा एक के अधीन आवेदन किया गया है या किए जाने की प्रत्याशा है, कैविएट की सूचना की तामील रसीदी रजिस्ट्री डाक द्वारा करेगा। अर्थात यदि किसी व्यक्ति ने caveat petition दायर किया है और बाद में विपक्षी पार्टी कोई आवेदन या केस फाइल करती है, तो इसकी सूचना कैविएट कर्ता को रजिस्ट्री डाक द्वारा की जाएगी। थर्ड, जहां उपधारा एक के अधीन कोई कैविएट दायर किए जाने के पश्चात किसी वाद या कार्यवाही में कोई आवेदन फाइल किया जाता है, वहां न्यायालय आवेदन की सूचना कैविएट कर्ता को देगा। अर्थात caveat petition दायर करने के बाद यदि विपक्षी पार्टी कोई केस करती है तो यह कोर्ट की ड्यूटी है कि वह कैविएट कर्ता को इसकी सूचना दे कि आपने जो caveat petition दायर की थी उससे संबंधित किसी व्यक्ति ने आपके ऊपर केस किया है। फोर्थ, जहां आवेदक पर किसी कैविएट की सूचना की तामील की गई है, वहां उसके द्वारा किए गए आवेदन की और उस आवेदन के समर्थन में उसके द्वारा फाइल किए गए या फाइल किए जाने वाले किसी कागज या दस्तावेज की प्रतियां कैविएट कर्ता के खर्चे पर कैविएट कर्ता को तुरंत देगा। अर्थात caveat petition फाइल करने के बाद विपक्षी पार्टी कोर्ट में कोई आवेदन या सूट दायर करती है तो उस केस से संबंधित जितने भी कागज या दस्तावेज हैं उनकी कॉपी कैविएट कर्ता को उसके खर्चे पर तुरंत मुहैया कराई जाएंगी। फिफ्थ, जहां उपधारा एक के अधीन कोई कैविएट दायर किया गया है, वहां ऐसा कैविएट उस तारीख से जिसको वह दायर किया गया था नब्बे दिन के अवसान के पश्चात प्रवृत्त नहीं रहेगा, जब तक कि उपधारा एक में निर्दिष्ट आवेदन उक्त अवधि के अवसान के पूर्व नहीं किया गया हो। अर्थात caveat petition जिस तारीख को दायर की गई है उसकी वैलिडिटी नब्बे दिन तक रहेगी। नब्बे दिन समाप्त होने के बाद उसकी मान्यता नहीं रहेगी। तो यहीं तक था आज का हमारा वीडियो। होप गाइस वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, और यदि आपको इस वीडियो की नोट्स की पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी गई है टेलीग्राम चैनल की, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। मैं एडवोकेट Priyank Dhimole आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद।